बुरी शिक्षा का बुरा फल। किसी नगर में दानी नामक व्यापारी रहता था। उसका काम नाम के एकदम विपरीत था, अर्थात ना तो वह स्वयं दान देता था और ना ही अपने परिवारजनों को दान करने देता था। जब भी कोई साधु उसकी दहलीज पर खड़ा हो भीख मांगता तो वह कह देता, आगे बढ़ो, और वह इतना सा वाक्य कह टाल देता था। दानी दानी या धर्मी तो था ही नहीं। हाँ, वह अधर्म अवश्य करता था। उसके करियाने की दुकान थी। वह जो भी सामग्री बेचता उसमें मिलावट करके ही बेचता था। मिलावट का कार्य एक अकेला करे ऐसी बात नहीं थी, अपितु वह अपने परिवार वालों को भी मिलावट करके सामग्री बेचने के लिए प्रोत्साहित करता। लोग अशुद्ध सामग्री खरीद कर ले जाते और अक्सर बीमार रहते थे। दानी के पुत्र का नाम धनेश था। वह अक्सर पूछ बैठता, पिताजी, आप मिलावट क्यों करते हैं? इस पर दानी कह देता, बेटा, शुद्ध सामग्री हानिकारक होती है, इसलिए मिलावट करके बेचता हूँ। उसने धनेश को भी मिलावट का कार्य सिखा दिया था, मगर धनेश अक्सर देखता कि दानी जो भी सामग्री घर के लिए निकालता है उसमें मिलावट नहीं करता। धनेश सोचता कि इससे तो हम बीमार पड़ जाएंगे, वह मिलावट कर देता था। इसकी जानकारी दानी को नहीं हो पाती थी। धनेश मिलावट तो कर दिया करता, लेकिन बताता किसी को नहीं था। यद्यपि घर के लिए दानी शुद्ध सामग्री निकालता, मगर मिलावटी सामग्री खाता। उसे इसका अनुभव अवश्य होता कि खाद्य सामग्रियों में मिलावट हुई है, मगर पूछ नहीं पाता था, क्योंकि उसे विश्वास नहीं था कि उसके खाने की वस्तु में भी मिलावट की गई है। इसी कारण एक दिन दानी इतना बीमार पड़ गया कि खाट से उठना तक मुश्किल हो गया। अब वह खाट में ही पड़े भोजन करता, दूध पीता। अक्सर दूध देने की जिम्मेदारी धनेश पर आ जाती। वह देखता, जो दूध माँ ने पिता के लिए दिया है वह शुद्ध है, अर्थात उसमें मिलावट नहीं की गई है। वह सोचता कि यदि पिताजी को शुद्ध दूध दे दिया तो वे और अधिक बीमार हो जाएंगे। इस विचार के साथ वह आधा दूध स्वयं ही पी जाता और आधे दूध में पानी मिलाकर दानी को दे दिया करता।
दानी दूध पीता तो अनुभव अवश्य होता कि इसमें पानी अधिक मात्रा में मिला है, मगर तत्काल इससे असहमत भी हो जाता क्योंकि दूध घर का होता था। तब पानी मिलाने का प्रश्न ही नहीं उठता था, मगर उसे संदेह हो गया। एक दिन उसके दूध पीने का समय हुआ तो उसने खिड़की से पुत्र का काम देखा तो दंग रह गया। पुत्र आधा दूध तो पी गया और आधे में पानी मिलाकर पिता के पास आया। उसने दानी को दूध थमा दिया। दानी ने कहा, बेटा धनेश, क्या घर में और दूध नहीं है? क्यों नहीं, पूरे पाँच किलो दूध और रखा है, धनेश का उत्तर था। फिर तुमने उसमें से दूध पीने के बदले मेरा दूध पीकर उसमें पानी क्यों मिलाया? आप ही तो कहते हैं ना, शुद्ध सामग्री हानिकारक होती है, मगर मम्मी आपके दूध में पानी नहीं मिलाती थी। मैंने सोचा आपको शुद्ध दूध देने से आपकी बीमारी और बढ़ेगी। बीमारी ना बढ़े, यही सोचकर तो मैंने मिलावट करके देना उचित समझा। बुरी शिक्षा का परिणाम दानी ने देख लिया था। तब से उसने ना ही मिलावट करने की शिक्षा दी, अपितु मिलावट से होने वाली हानियाँ भी गिनाने लगा। इतना ही नहीं, वह अब जो भी दहलीज पर आता उन्हें भोजन अवश्य देता, और वह भी शुद्ध। धन्यवाद। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हमारी हर नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।